आपके सामने यहां पे हेड ऑपरेटर और जो आपका एसिस्टेंट ऑपरेटर है बो सकते हैं रेडियो संवरकी जो आपकी तीन वेकंसी निकली हुई है इसमें सबसे बड़ी बात जो बच्चे अभी भी परेशान है कि सब बीसी एंसी वालों का क्या हुआ आपको मिली या नहीं मिली फर्म भरे ना भरे पक्का सेलेक्शन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा वहाँ पर एकसेप्ट करेंगे नहीं करेंगे ये सारी बातें continue अभी भी call और comment के मध्यम से आ रहे हैं तो उसी का उत्तर देने मैं यहाँ पर आया हूँ यदि आप चनल पर नए हो तो चनल को सब्सक्राइब रो कर लो को लाइक ज़रूर कर लो और मुझे यह भी comment में बताते रहो कि आपके तैयारी कैसी चल रहे हैं और आप सभी कैसे हैं उम्हें बहुत बढ़िया होंगे है जो हमें भरती बोर्ड से पता चला है उसके बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ दिखिए जैसा कि मै हमारे ARO साब से बात भी हुई थी तो उनका यही कहना था कि अगर हस ज्यादा संख्या में BCA MCA वाले यहां पर सेलेक्शन लेते हैं तो मजबूरी वस भी हमें उन्हें क्या करना पड़ेगा उनके documents को वहां पर accept करना पड़ेगा और उनका सेलेक्शन देना पड़ेगा FQ और FAQ के form में क्या होता है वह upload करते हैं बट अभी क्योंकि DG सर उसमें कुछ समस्या चल लही थी तो upload करने के mood में नहीं है ऐसा भी हो सकता है कि चुनाओं के बाद कुछ ऐसा हो कि वह upload भी कर दे तो इसमें 50-50 chances बना हुआ है कि upload भी हो सकता है नहीं भी हो सकता है हमारा प और अगर आपका संख्यावल ज्यादा होता है तो भर्ती बोर्ड को भी वहां पे आपको accept करना पड़ेगा फिर वहां पे नियम कानूर और आपके वो सकते हैं सम्विधान और court से बढ़के कोई नहीं होता ना ही कोई सासन होता है और ना ही कोई आयोग होता है बास समझ में सब्सक्राइब क्योंकि आपकी इसमें कोई गलती नहीं है एक बात भी आई दी ऑ बच्चा गया डीजी साब से मिला और उसने हमें फोन भी किया कि सर डीजी सर हमसे बहुत रियूटली बात कि उन्होंने बोला कि आपको बीटेक कर लेना जाहिए था बीटेक क्यों नहीं कर करने का जो बच्चा डिप्टलोमा और बीटेख वाले कर नहीं कर सकते हैं, मिनिमम होता है, मैवस्जार अगर आप उससे ज्यादा हो तुमिल कन सकते हो और ये बात हम में डिरेक्टली थे भी गई है कि बीटेक वालों को eligible कर दिया गया है लेकिन नियामावली में क्योंकि उसमें केवर्ड डिप्लाउमा मांगा है तो उसका भी कुछ भाती बोड की website पर अलग से नहीं आएगा उसका और सेलेक्शन लो आपका जो नियुक्ति है वो हम कराके देंगे यह कंफर्म है दूसरी बात यह है कि अभी जो रेडियो ऑपरेटर की बैच चल रहा है क्योंकि कंबाइन बैच चल रहा है तो वह सारे बच्चे यह पूश रहे हैं लगता कि सर इसमें जो तैयारी कराई जाए लेबल भी लगभग बराबर बराबर है कुछ कोशन में आपको 19-20 का अंतर देखेगा बाकी नहीं देखेगा अंतर केवल फ्रजक्स साइंस वाले पोर्शन में है कुछ केमस्टी के भी पोर्शन है लगभग लगभग एक किताब ही है अगर देखा जाए 12 की और सहायक वाल 99 में मिल ला है तो अगर आप अभी भी पर्शेज नहीं कियो तो बैस से जुड़ सकते हो तीसरी एक बहुत जरूरी बात आपको मैं बताना चाहूंगा कि अभी उत्तरपदेश पुलिस भरती बोर्ड द्वारा जो यूपी कॉंस्टेबल की भरती का वो चल रहा है वो अभ जब भरती वो होगी 26,000 पाद और इनका पूरा चांस है कि खिसका खिसका कि जैसे ही एक बार एलेक्षन के रिजल्ट आते हैं है न क्यूंकि एलेक्षन जब तक यह लगा रहेगा तब तक वो नहीं भरती का वो नहीं दे सकते हैं नोटिफिकेशन ही दे सकते हैं तूरंत ही उसके अंदर ही सारा काम हो जाना है और notification आपका जश्ट 15-15 मार्च तक आ जाएगा ये बाद भी उतनी ही confirm है तो आप लोग UP Constable की तयारी करते रहो और टीम परिक्षप्लस आपके लिए इसके समख्ष बहुत ही बड़ी खुसकवरी लेके आने वाला है जो सायद आपने कभी सोचा भी नहीं था कि UPP Constable भरती में कितना बड़ा काम करने जारी है परिक्षप्लस आपके हित में सदे खड़ी थी और आगे भी खड़ी रहेगी इसके अधिरित यादे आपकी कोई query हो कोई समस्या हो कोई भी परिक्षानी हो तो आप कमेंट में हमें बता सकते हो और जितना आप हम से प्रेम बसा लोगे हम आपके लिए उतने ही दिनदाथ खड़े रहेंगे आपका प्रेम ही हमारे प्रेवड़ा का स्रोथ बनता है फिर बलेंगे बहुत बहुत धन्यवाद बहुत आभाद